हे फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त अमित और आज हमारी जो विजिट है वो अहमदाबाद, गुजरात के अहमदाबाद क्षेत्र में है। अहमदाबाद से करीबन हम 25 से 30 किलोमीटर दूरी के दूरी पर हैं, जहां पर जो ये आप जंगल देख रहे हो पीछे, ये जंगल अभी थोड़ा हरा दिख रहा है, लेकिन अभी केवल 10 और 15 दिन के बाद यहाँ बिल्कुल आपको सिर्फ और सिर्फ रेत दिखाई देगा। ऐसी लैंड है, यहाँ पे पानी की अवेलेबिलिटी नहीं है, कोई पानी यहाँ पर मौजूद नहीं है। और जो वनस्पति हैं वो ये ये वनस्पति यहाँ पर अवेलेबल है। इस इसी वनस्पति को खाकर अगर कोई भी काव, गौ माता यहाँ पर जो ब्रीड है वो जीवित रह सकती है तो सिर्फ और सिर्फ कांकरेज है। और बहुत से कहते हैं ये गाय की मेडिसिनल वैल्यू, वो गाय की मेडिसिनल वैल्यू, उसका दूध, उसका दूध, लेकिन मैं आपको कहता हूँ अगर सर्वोत्तम दूध आपने पीना है तो कांकरेज गाय का दूध पियो, आपको खुद ब खुद पता चलेगा इसकी वैल्यू क्या होती है। सबसे ज़्यादा विचरण करने वाली, सबसे ज़्यादा घूमने फिरने वाली गाय कांकरेज गाय हैं। और आपको यहाँ पर मैं एक और बात बता देना चाहता हूँ, जो गाय शेड में रहती है, जिसकी बॉडी पे धूप नहीं पड़ती, उस गाय के दूध में मेडिसिनल वैल्यू होती ही नहीं है। मैं आपको थोड़ा यहाँ पर बुल की जो इम्पोर्टेंस होती है उसके बारे में भी आपको बताऊंगा। और कांकरेज गाय की अगर आप ब्रीडिंग करना चाहते हैं तो सबसे इम्पोर्टेंट है बुल। अगर आप किसी भी गाय ब्रीड को, अपना थारपारकर है, हरियाणा है, साहिवाल है, राठी है और अपना वेचूर है, कोई भी नस्ल हो, पूरे भारतवर्ष की कोई भी नस्ल हो, अगर आप ब्रीडिंग पर्पज से काम कर रहे हो तो आपके लिए बुल होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास, आप कहीं ऐसे क्षेत्र में लेके गाय को जा रहे हो तो सबसे पहले ध्यान रखोगे आपको अगर बुल आपको साथ लेके जाना पड़ेगा, एक ऐसा नंदी साथ में लेके जाना पड़ेगा जो कि आगे ब्रीडिंग में आपके काम आए। क्योंकि गाय की वो जो क्वालिटी है, इस गाय में जो क्वालिटी है वो अगर आप गलत बुल से कराओगे, किसी दूसरे ब्रीड से कराओगे तो वो इसकी क्वालिटी ख़त्म हो जाएंगी। और हमेशा जो वैल्यू होती है वो ओरिजिनल ब्रीड की वैल्यू होती है, ओरिजिनल क्वालिटी की वैल्यू होती है। ये आप मेरे पीछे देख रहे हैं, अभी मेरे पीछे जो बुल है काबर, इसका नाम काबर है, काबर, काबिर, काबिर। तो ये बड़ा ज़बरदस्त बुल है। इसकी मदर का रिकॉर्ड भी ट्वेंटी प्लस का है। आप इसके जो है साइज़ को देख सकते हो, इसका टेस्टिकल साइज़ देख सकते हो, बॉडी देख सकते हो, इसके जो ब्रीड करैक्टर्स आप देख सकते हो, लंबा हम्प है और जो फेस कट है वो फेस कट भी बड़े सींगों के साथ छोटा और सुंदर फेस कट है इसका। तो मोस्टली हमें अच्छे सुंदर और मिल्क लाइन का जो नंदी होता है उससे ब्रीडिंग करानी चाहिए, ताकि जो दूध है वो बुल से आता है, ना कि गाय से दूध आता है। बुल से दूध आगा, जो बुल है वो अच्छी मिल्क लाइन का होगा तो ऑब्वियसली जो आने वाली ब्रीड है वो बहुत अच्छी होने वाली है। अभी जो टेम्परेचर है वो करीबन करीबन 45 डिग्री है। बहुत तेज़ धूप है, चिलमिलाती हुई धूप। कोई भी गाय ऐसी हार्ड और स्ट्रॉन्ग और इतने ज़बरदस्त इम्यून सिस्टम वाली नहीं होती है जितना ज़बरदस्त इम्यून सिस्टम इस गाय का है। प्रकाश भाई नमस्कार, कैसे हैं आप?
नमस्ते सर, नमस्ते। बस एकदम बढ़िया,
आपका बहुत बहुत स्वागत है Chalte Chalte चैनल पर। और आपने जो हमें ये सुअवसर दिया, मौका दिया, हमें आ, कुछ कांकरेज गाय के साथ समय बिताने का मौका दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
शुक्रिया। आपका भी धन्यवाद, आप हमारी गौशाला की विजिट किए, आपका भी बहुत बहुत
अरे ये तो ये तो मेरा सौभाग्य है, ये मेरा सौभाग्य है। अच्छा ब्रदर, आप कुछ अच्छे से बता सकते हो? मुझे तो वैसे भारत की हर नस्ल अच्छी लगती है, जहाँ मैं जाता हूँ वहीं का होके रह जाता हूँ।
सही है
अगर मैं पोंगल के पास जाऊँगा तो मैं उनका हो जाऊँगा, वेचूर के पास जाऊँगा तो मुझे उन, मैं उनका हो जाऊँगा, गीर के पास जाता हूँ गीर का हो जाता हूँ, राठी साहिवाल सब मुझे बहुत प्रिय है। लेकिन आप इस क्षेत्र में रहते हो, यहाँ पर जो गाय है वो अपना कांकरेज गाय का ही हब है ये, तो आप क्या कहना चाहते हैं कांकरेज गाय की महिमा के बारे में, आप क्या बखान करेंगे?
और अच्छी है गाय। जी जी सर, जी सर। वैसे तो आ, अपने भारतीय नस्ल की सारा गौवंश बहुत बढ़िया है, बहुत बेस्ट गौवंश चाहिए।
हम्म हम्म हम्म
मगर आ, देखो एक्चुअली ऐसा है कि हर एक प्रकृति ने हर एक एनवायरनमेंट को सूट हो इस तरीके से गाय का सर्जन किया है।
हम्म हम्म
आ, हमारी कांकरेज बोले तो ये एरिया में कांकरेज सबसे ज़्यादा अच्छी अच्छी तरीके से रहती है।
हम्म
आप राजकोट जूनागढ़ साइड पे जाओ, वहाँ पर गीर अच्छी है और सब गाय हर एरिया के हिसाब से अच्छी गाय है।
हम्म
मगर हर गाय का एक सेंसिटिव पॉइंट होता है जहाँ पर उसका उसके ऊपर टेम्परेचर का क्या, एनवायरमेंटल क्या इश्यू आता है, उसका एडॉप्शन क्या है, वो काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो अपने को अगर गौपालन, अच्छा गौपालन करना है तो वो सब चीज़ों को अपने को देख के चलना पड़ेगा। कांकरेज के बारे में मैं आपको थोड़ा सा कुछ अभी बताऊँ तो ये अपनी मदर ब्रीड है। जितनी भी जितना भी गौवंश है, देशी गौवंश, वो सारा ओरिजिन कांकरेज से हुआ है। सबकी मदर यानी कि सबकी माँ कांकरेज ही है। ये गाय की एक स्पेशलिटी हम, ये बहुत बड़ी स्वामी भक्त है। अगर आपने इसको अच्छा प्यार दिया तो आपको ये सौ गुना ज़्यादा प्यार देगी।
दूध की बात करें तो कांकरेज 20-25 लीटर पूरे दिन का दूध दे सकती है और हमारे पास अभी है भी यहाँ पर जो अच्छी सी दूध का प्रोडक्शन कर रही है। अच्छी गिर गाय भी 20 20-22 लीटर दूध देती है तो कांकरेज भी अच्छा दूध देती है। सेकंड कि ये इसको एनवायरमेंटल इश्यू नहीं आते हैं, इसका हीट में आने का जो पीरियड है वो ऑन टाइम पे हीट पे आती है। उसका कोई भी कितना भी वस से वस कंडीशन हो, कितना भी ख़राब वो हो, मगर ये एडप्ट कर लेती है क्योंकि ये मदर ब्रीड है। इसका जीन्स ही कुछ ऐसे डेवलप हुआ है कि ये सारा एनवायरनमेंट को पकड़ सकती है और उसमें अच्छे से सर्वाइव कर सकती है। आप तमिलनाडु ले लो, आप महाराष्ट्र ले लो, आप यूपी एमपी बिहार ले लो, सब जगह पे कांकरेज अच्छी तरीके से पल सकती है। बस आपको करना क्या है, उसको पहले समझना है। हमारी मातृका गौशाला पे आप कभी भी आ सकते हो, वो सब जो हम यहाँ संभालते हैं वो आप देख सकते हो। हम आपको गाइड करेंगे कि कैसे करना है। कांकरेज ब्रीड के बारे में और ज़्यादा तो कुछ नहीं कह सकते, मगर अगर आप इसको एक परसेंट भी प्यार देंगे तो ये आपको एक हज़ार परसेंट प्यार देगी। और दूध और उसमें बहुत अच्छी ईड है इसकी, अच्छे बच्चे हर साल देती है, टाइम पे हीट पे आती है। आपको अच्छे बुल रखने हैं। देखो हमारे पास ये बुल है, वो बहुत अच्छी पेडिग्री का बुल है। अच्छे बुल से ही अच्छा हर्ड बनता है, अच्छी गाय से अच्छा हर्ड नहीं बनता है। ये हमारा खुद का एक ऑब्जर्वेशन है। आपको अगर अच्छी गाय पालना है तो आपको अच्छे बुल चाहिए। अच्छे बुल अच्छे बुल के बछड़ों से प्राप्त होते हैं। आप हमारे पास जब भी, भी आओ, आपको अगर छोटे बछड़े, अगर अच्छे पेडिग्री के बछड़े चाहिए तो वो भी हम यहाँ से मुहैया करवाएंगे। और और तो अभी क्या है कि हमारे पास लगभग साढ़े तीन सौ का हर्ड है और सभी अच्छी गाय है। जी सर।
मैंने सुना है कि आपके इस क्षेत्र में कई गिर फार्म बने थे, लेकिन वो स्टार्ट होके साल भर में, डेढ़ साल में ख़त्म हो गया।
जी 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 जी।
तो गिर फार्म इस क्षेत्र से ख़त्म हो गया, लेकिन क्यों, क्योंकि उनको कुछ हेल्थ प्रॉब्लम हुई थी, तो तो वो बात सत्य है या असत्य है?
जी जी जी। जी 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 सही है जी, सत्य है।
वो सत्य है।
एक्चुअली ऐसा हुआ कि लोगों ने जब गिर गाय का प्रमोशन बहुत बहुत ज़्यादा हो गया, लोगों ने गिर के बारे में सुना तो बहुत सारे लोगों ने गिर को यहाँ पर लाए।
हम्म।
एक्चुअली गिर मॉइस्चर वाला एरिया है, जो अपना जूनागढ़ है, वहाँ पर बहुत बड़ा दरिया है, तो उसके एनवायरनमेंट में नमी है, भेज है, तो वो उसका बॉडी का स्ट्रक्चर वो उस हिसाब से काम कर रहा है, उसको नमी वाला एनवायरनमेंट चाहिए। एक्चुअली Kankrej ड्राई ड्राई एनवायरनमेंट में पलती बढ़ती है, उसका ओरिजिन ही कच्छ है जहाँ पर पूरा सूखा एरिया है, ठीक है, तो उसको ज़्यादा पानी की रिक्वायरमेंट नहीं है। और गिर में ऐसा देखा गया है कि उसके आंचल में जो मैस्टाइटिस यानी कि थनैला रोग है, उसका बहुत प्रमाण ज़्यादा देखा गया है, क्योंकि बहुत सारा क्रॉस ब्रीडिंग उसके अंदर हो चुका है। इस हिसाब से लोगों ने गिर गाय लाए। हाँ, जब लेके आते हैं तब उसका दूध अच्छा रहता है क्योंकि वो नई नई ब्यात होती है, मगर धीरे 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 उसके थन में प्रॉब्लम आने वो शुरू हो जाते हैं। हमारे काफ़ी दोस्तों ने गुजरात यानी कि अहमदाबाद और नॉर्थ गुजरात में काफ़ी दोस्त ये गाय लेके आए थे, मगर आज दुर्भाग्य के कारण मैं बोल सकता हूँ कि उनको वो फार्म बंद करने पड़े, क्योंकि गिर गाय ये एनवायरनमेंट एक्सेप्ट नहीं कर पा रही है। ऐसे महाराष्ट्र में भी देखे जाए तो बहुत सारे जो लोग हैं जो गुजरात से गाय लेके गए थे, आज वो वो चीज़ पे पछतावा कर रहे हैं कि भाई हमको वो गाय अच्छी जची नहीं, मगर वो एनवायरमेंटल इश्यूज़ को बहुत इफेक्ट करते हैं, इसीलिए वो उसको रख नहीं पाए। बाकी अगर आप सही ब्रीड चुनोगे तो आपको कोई भी प्रॉब्लम आपके गौपालन में नहीं आएगा, वो पक्की बात है सर।
आपको कितना टाइम हो गया कांकरेज के साथ काम करते?
सर वैसे तो कांकरेज में काफ़ी टाइम से काम कर रहे हैं, ये हमारी वंश परंपरागत गाय है, यहाँ पर लोग सालों से इसका गौपालन कर रहे हैं। टेक्निकली अगर प्रोफेशनली देखें कि पूरी तरीके से प्रोफेशनली बेस पे हम यहाँ से तीन साल से काम कर रहे हैं। इसके अंदर जो हम प्रॉपरली प्रोफेशनल इसका ब्रीडिंग हम देखते हैं, उसका दूध का अच्छा रिकॉर्ड है हमारे पास और सब ऑन पेपर है, आप कभी भी देख सकते हो वो सब चीज़ें। जी जी सर।
तो तीन साल से आप हैं, तीन साल से आप हैं, तीन साल में कभी आपको कुछ वेटरनरी डॉक्टर को बुलाने की ज़रूरत पड़ी आपके फार्म पे?
नहीं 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 नहीं, आज तक हमारी गौशाला में वेटरनरी डॉक्टर की रिक्वायरमेंट नहीं हुई है। कोई भी ऐसा छोटा मोटा कोई भी इसको प्रॉब्लम होता है तो ये सेल्फ इम्प्रूव होती है, इसकी इम्यून सिस्टम इतनी ज़्यादा स्ट्रांग है कि वो ऑटोमेटिकली थोड़े दिनों के बाद वो ऑटोमेटिकली उसका क्योर हो जाता है, वो ठीक हो जाती है। और एक्चुअली इसमें अगर कोई बीमारी की बात करें तो पॉइंट वन परसेंट का ही बीमारी का रेशियो है और ये बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटी और आपको गूगल पे भी मिल जाएगा, इसके प्रूफ है कि भाई कांकरेज के दूध की महत्ता गिर से भी ज़्यादा इसीलिए है क्योंकि ये बहुत एक्टिव गाय है, इसका स्वभाव ही एक्टिवनेस है, तो इसके दूध में वो गुण आने ही वाले हैं। जी सर।
अच्छा, इसका जो ऑन एवरेज जो दूध रहता है three three hundred five days में लगभग एवरेज कितना मिल्क आ जाता है?
जी जी सर, इसका लैक्टेशन का दूध देखें तो जनरली पैंतीस सौ से चार हज़ार लीटर का इसका लैक्टेशन पीरियड का मिल्किंग रिकॉर्ड है, ठीक है ना। यानी कि आप देखो ना बारह तेरह तेरह लीटर का इसका ये जनरल रेशियो है।
जनरल एवरेज बारह तेरह को छोड़ो, दस दस लीटर तो दे ही देते हो,
हाँ, दस तो कम से कम ये वर्ष से वर्ष कंडीशन है, इसको कुछ नहीं खाने को मिलेगा फिर भी देगी।
दस लीटर फिर भी दे देती है।
हाँ, इसलिए तो इसको मदर ब्रीड बोलते हैं। जी सर।
मोस्टली गायें कुछ ऐसी होती हैं जिसको प्रेग्नेंट होने के बाद वो जल्दी से ड्राई हो जाती हैं, तो इसमें कांकरेज में वो क्या सीन रहता है?
जी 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 जी। कांकरेज में हमारे पास ऐसा देखा गया है कि बच्चा एक बार गाय देती है, उसके 45 डेज के बाद उसका कैल्विंग हम यहाँ से आ, आ, बुल से होता है, उसका क्रॉस होती है। तो हमने देखा गया है कि नेक्स्ट डिलीवरी तक जब आती है गाय, नेक्स्ट डे नेक्स्ट डिलीवरी में बच्चा देती है, वो टाइम तक गाय दूध देती है, मगर as a body health improvement के लिए हम दो महीने उसको ड्राई करते हैं, वो भी करना पड़ता है, दूध छोड़ना पड़ता है। बाकी गाय तो आपको दूध देती ही जाती है। हाँ, वो दूध कम करती है, अगर 10 लीटर एवरेज उसका दूध है या पंद्रह लीटर दूध है तो दो ढाई लीटर वो कम करेगी बस, बाकी दूध उसका कंटिन्यूअस उसके लास्ट डे तक रहेगा, नेक्स्ट डिलीवरी तक। ये इसकी स्पेशलिटी है क्योंकि इसका लैक्टेशन पीरियड ज़्यादा लंबा होता है। हाँ, कट होता है मगर ड्राई पीरियड दो महीने का हम गिन सकते हैं टेक्निकली, क्योंकि वो उसके बॉडी के इम्प्रूवमेंट के लिए हमको करना पड़ता है। बाकी आपने अभी कुछ बच्चों को देखा था सुबह, वो आज तक वो दूध पी रहे हैं उसके उसके मदर से, तो वो लास्ट डे तक देती है वो। उसका जो लैक्टेशन पीरियड बहुत लंबा है, आपको दूध की मात्रा और वही वही क्वालिटी मिलती है लास्ट तक। ये अच्छी बात है इसमें। जी सर।
और जो हीफर होते हैं वो हीट में किस एज के आसपास आ जाते हैं इसके?
एक्चुअली देसी गाय के हीफर्स में ऐसा देखा गया है कि तकरीबन ढाई साल वो लेते हैं, मगर कांकरेज में हमारे पास कुछ ऐसे हीफर्स है जो दो साल में हिट में आ जाते हैं। वो आप कैसा उसको मेंटेन करते हो, उसका दाना पानी क्या है, उसके ऊपर डिपेंड करता है। बाकी आप दो से ढाई साल पकड़ के चलो मैक्सिमम, ढाई साल में पहला बच्चा गाय दे देती है।
और इसका जो वज़न दो जब ये होती है दो या ढाई साल के बीच में, इसका बॉडी वेट कितना रहता है एवरेज?
हम्म। बॉडी वेट तकरीबन तकरीबन साढ़े तीन सौ से चार सौ किलो तक चली जाती है ये।
किसी का थोड़ा ज़्यादा किसी का कम, तो एवरेज क्या रहता है
जब अच्छा अगर आपका दाना पानी रहता है तो साढ़े तीन सौ से चार सौ किलो तक चली जाती है। बच्चे का वेट मिनिमम बीस से तीस के बीच में पाया गया है।
जो न्यू बॉर्न बेबी होता है?
हाँ, जब पहले दिन वो बच्चा आता है बीस से तीस केजी के बीच में पाया गया है और वही हेल्थ का रेशियो है। अच्छा बच्चा बीस से तीस किलो के बीच में होना चाहिए। एक्चुअली तो पच्चीस के तीस, पच्चीस और तीस के बीच में होना चाहिए, मगर on an on an average बीस से तीस केजी के बीच में बच्चा होना चाहिए।
हम्म। और जो परफेक्ट जो वेट होता है कांकरेज का
हम्म
प्रेग्नेंट होने के लिए परफेक्ट वेट कितना होना चाहिए,
पाँच सौ के जी मिनिमम, पाँच सौ के जी से ऊपर होना चाहिए, नीचे नहीं।
मतलब बछड़ी का?
बछड़ी जो पहले बियात का है उसका इतना वेट नहीं होगा, वो आपको वो साढ़े तीन सौ से चार सौ के जी तक जाएगी।
अच्छा।
मगर सेकंड लैक्टेशन के बाद जो बड़ी गाय है उसका पाँच सौ के जी तक चला जाता है। और बुल तकरीबन 600 छः बुल का वेट 600 किलो से अप होता है। जैसे काबेरियो है उसका वेट 600 से अप है, ये 600 तक रहेगा, उसका 600 से अप है। और गाय में ये देखा गया है कि कम वेट की गाय है तो बहुत ज़्यादा वेट वाला बुल नहीं चाहिए।
हम्म।
ये सब चीज़ें गौपालन अगर आप करना चाहते हो, अच्छा गौपालन, तो आपको ये सब चीज़ें देखनी पड़ेगी, सीखनी पड़ेगी। आप पूरा नॉलेज नहीं है तो इसमें आपको सफलता नहीं मिल पाएगी।
हम्म हम्म। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपको कांकरेज के बारे में कोई भी आपको जानकारी चाहिए तो आप या तो मुझे कॉल कर सकते हैं, मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं, या प्रकाश भाई को भी कांटेक्ट कर सकते हो। आपको कोई भी जानकारी चाहिए कांकरेज गाय के बारे में, या आप अपना फार्म स्टार्ट करना चाहते हो, अपना न्यू एस्टेबलाइज करना चाहते हो, इस पे काम करना चाहते हो, तो you are most welcome.
गौपालन तो हमारी मातृका गौशाला में सबको मोस्ट welcome है। आप यहाँ आइए या आप यहाँ रहिए, पहले आप गाय को समझिए, समझने के बाद ही डिसीजन लीजिए, क्योंकि अगर आपकी रुचि गाय में पहली बार अगर आपने, आपके पास पूरा एक्सपीरियंस नहीं है, नॉलेज नहीं है और आपने गाय ला दी, उससे क्या होगा, अगर वो आप उसमें सक्सेस नहीं हुए, अगर आपको प्रॉब्लम आई तो फिर आपकी रुचि उसमें से कम होगी और आप कई लोगों को उसके बारे में जब बताएंगे तो कई लोगों की रुचि कम होगी। मात्रिका गौशाला का एक ही मोटो है कि अच्छी गाय सब लोग पाले और जिसके भी पास गाय है उसको अच्छा नॉलेज हमारी ओर से मिलेगा। मोस्ट welcome है, फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ है, आप आइए, रहिए, देखिए, उसके बाद आप डिसीजन लीजिए। ठीक है सर।
बहुत बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए थोड़ा और हर्ड देख लेते हैं।
जी जी सर।